Hey everybody, welcome back to Genuine Airdrops channel once again guys. एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अबाउट CyberConnect. CyberConnect के बारे में दोस्तों आज से कुछ टाइम पहले आपके साथ एक वीडियो शेयर किया था, अगर आप सभी को याद होगा। एक महीने पहले दोस्तों आपके साथ वीडियो शेयर किया था जिसमें आपको ये बताया था कि CyberConnect का एक अर्ली इवेंट चल रहा है फैन क्लब वाला, जिसके अंदर हम लोग पॉइंट्स अर्न कर सकते हैं, सीसी प्रोफाइल हम लोग को मिंट करनी है दोस्तों, डिस्कॉर्ड से रोल ग्रैब कर सकते हैं एंड इनके अर्ली यूजर बन सकते हैं। दोस्तों CyberConnect का टोकन आना कंफर्म था, ये मैंने आपके साथ ट्विटर पर, टेलीग्राम पर सब जगह शेयर कर दिया था। एंड प्रोबेबिलिटी इस बात की ज़्यादा थी कि इनका जो टोकन सेल है वो बाइनेंस के ऊपर आ सकती है, क्योंकि अगर हम इनके देखेंगे दोस्तों तो इनके बैकिंग में बाइनेंस लैब्स, अनोमिका, अनिमोका ब्रांड्स एंड यहाँ पर पॉलीगॉन स्टूडियो, डैपर ड्रैगन एंड बड़े बड़े वेंचर्स के नाम यहाँ पर एडेड हैं। इसका मतलब यह है जब इतने बड़े इन्वेस्टर्स ने इनके अंदर इन्वेस्ट किया है, टोकन सेल तो इनकी आना 99% श्योर है और जो कि आएगी। लेकिन प्रोबेबिलिटी हमें इस बात की ज़्यादा लग रही थी कि बाइनेंस लैब्स के ऊपर इनकी टोकन सेल आएगी। लेकिन रिसेंटली CyberConnect ने अनाउंस किया 12 घंटे पहले कि इनकी जो टोकन सेल है वो CoinList के ऊपर आ रही है, जो कि अपने आप में छोटी मोटी बात नहीं है, बड़ी बात है। बाइनेंस पर नहीं आ रही दोस्तों तो क्या हुआ, लेकिन एटलीस्ट CoinList पर आ रही है, जो कि जिसकी हाइप काफ़ी ज़्यादा है। दोस्तों CoinList के बारे में कल मैंने आपके साथ ZetaChain का वीडियो शेयर किया था, जिसमें CoinList के बारे में कुछ हिस्ट्री मैंने आपको बताई थी। जितने भी पुराने लोग जो CoinList से अवेयर हैं, जिन्होंने CoinList की टोकन सेल को पास से, करीबी से ऑब्जर्व किया हुआ है, वो लोग अच्छे से जानते हैं कि CoinList पर जो भी सेल आती है वो 10 से लेकर 20 एक्स तो प्रॉफिट देती ही देती है। एंड साथ ही साथ में अगर सीजन अच्छा होता है तो अप टू 100 एंड 200 एक्स तक भी प्रॉफिट चला जाता है। तो अभी देखा जाए दोस्तों तो आईडीओ का सीजन तो नहीं चल रहा है, तो हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं 10 से लेकर 20 एक्स तक का CoinList पर जो टोकन सेल आ रही है वो ईजिली प्रॉफिट दे सकती है। इसी के बारे में दोस्तों आपके साथ चैनल पर मैंने, चैनल पर कह रहा हूँ सॉरी, ट्विटर हैंडल पर आपके साथ मैंने पोस्ट शेयर करी थी, जिसमें आपके साथ मैंने यहाँ पर बोला, आ, लिखा था, as you can see here, CyberConnect token sale is coming on CoinList, the total supply is 100 million and 20% is for early adopter. Actually यहाँ पर दोस्तों थोड़ी सी मिस्टेक है, 20% नहीं है अर्ली अडॉप्टर के लिए, 12% है, लेकिन इस 12% के अंदर भी 20% फॉर अर्ली अडॉप्टर को एट टी जी यहाँ पर मिलेगा। तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन है कि भैया जो इनके आर्टिकल के अंदर कुछ और लिखा हुआ है, टोकन सप्लाई में जो लिखा हुआ है, और एयर ड्रॉप मिलेगा या नहीं मिलेगा, या फिर टोकन, CoinList की टोकन सेल के अंदर हम लोग कैसे पार्ट ले सकते हैं। तो इन सब डाउट्स को हम लोग इस वीडियो के अंदर क्लियर करने वाले हैं दोस्तों, तो वीडियो के एंड तक बने रहना। बाकी दोस्तों टेलीग्राम पर आपके साथ मैंने एक कल शाम को पोस्ट शेयर करी थी, अगर आप यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर मैंने आपको बोला था getting confuse to understand all the things clearly. तो यहाँ पर need a video each topic के ऊपर मैं आपके साथ वीडियो शेयर करने वाला हूँ, जिसमें वेनम एंड CyberConnect के बारे में आपके साथ शेयर किया था। तो यहाँ पर मैंने जस्ट बोला था कि दोस्तों 300 हमें रीट्वीट्स की नीड है, जो कि अभी तक पूरे नहीं हुए हैं। दोस्तों हमारी कम्युनिटी इतनी बड़ी है, फोर के व्यूज़ यहाँ पर इस पोस्ट पर आए हैं टेलीग्राम पर, हमारे को ट्विटर, हमारे को यूट्यूब पर भी अच्छा सपोर्ट मिलता है, हमें ट्विटर पर भी अच्छा सपोर्ट मिलता है। लेकिन दोस्तों प्रॉब्लम यही है कि हमारी जो कम्युनिटी है ना वो लाइक एंड रिट्वीट करने के मामले में बहुत ज़्यादा पीछे है। कभी कभी दोस्तों ये सब चीज़ें देख के ऐसा लगता है कि अपना काम बनता।
लेट इट बी एवरीथिंग, मतलब अपना काम बनता है और आपको कोई परवाह नहीं है कि कोई क्रिएटर अगर इतनी मेहनत कर रहा है, आपके साथ चीज़ें शेयर कर रहा है, तो एटलीस्ट एक यही उम्मीद होती है दोस्तों, एक लाइक एंड रीट्वीट का सपोर्ट मिल जाए। दोस्तों मैं आप सभी के साथ 2018 से कंटेंट शेयर कर रहा हूँ और मेरी कोशिश यही रहती है कि मैं इन्फॉर्मेटिव चीज़ें आपके साथ शेयर करूँ जिसकी मदद से हम लोग प्रॉफिट निकाल पाएँ Crypto स्पेस के अंदर, ठीक है। तो मैं हमेशा से मेरा मोटिव यही है कि मैं आपके साथ शेयर करता रहूँगा। आप सपोर्ट करते हो ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन जिस हिसाब से लाइक एंड रीट्वीट का सपोर्ट मिलना चाहिए ना दोस्तों, वो नहीं मिलता है। तो बस एक क्रिएटर को थोड़ी बहुत यही उम्मीद रहती है कि एक लाइक एक रीट्वीट मिल जाए तो उसी से काफ़ी ज़्यादा हौसला मिल जाता है। बाकी दोस्तों कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है कि आपको ज़बरदस्ती लाइक करना है, ज़बरदस्ती रीट्वीट करना है, शेयर करना है, ऐसा नहीं है। अगर आपको लगता है कि एक दो परसेंट भी आपको इन्फॉर्मेशन काम की मिल रही है जिसकी मदद से आपको डाउट्स क्लियर हो रहे हैं, आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं, तो उसी बेसिस पर आप लाइक एंड रिट्वीट करो। बाकी दोस्तों आपकी इच्छा है, आपको जिस तरीके से सपोर्ट करना है उस तरीके से आप सपोर्ट करो। बाकी मुझे उम्मीद है कि हम लोग जिस स्पीड से चल रहे हैं, आने वाले टाइम के अंदर हम लोग बहुत बड़े बड़े अचीवमेंट्स हासिल करेंगे एंड बहुत कुछ हमें देखने को अभी यहाँ पर बाकी है, क्योंकि ये Crypto स्पेस की जैसे स्टार्टिंग है एंड प्रॉफिट तो दोस्तों लाइफ टाइम आप लोग यहाँ पर अर्न करोगे अगर आप Crypto स्पेस में जुड़े रहोगे तो। बाकी दोस्तों करंट वीडियो को लाइक करना, अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है पहले वीडियो को पूरा देखो, उसके बाद एंड में लाइक ज़रूर करते हुए जाना, ज़रूर से ठोकना लाइक को। एंड यहाँ पर हम लोग स्टार्ट करते हैं, बात करते हैं, समझते हैं कॉइन लिस्ट के बारे में कि क्या इनका क्राइटेरिया है, क्या सीन है, सारी कन्फ्यूजन्स को हम लोग दूर करते हैं। दोस्तों जैसे कि यहाँ पर मैंने आपको बताया कि अर्ली अडोप्टर के लिए बताया गया है 12% पार्ट है। अगर हम इनके टोकन मैट्रिक के अंदर देखें तो कम्युनिटी रिवॉर्ड 12% है and coin list public sale के अंदर 3% है। ये दोनों पार्ट अलग अलग है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर एयर ड्रॉप के बारे में बात करेंगे, यानी कि अर्ली अडोप्टर्स को क्या रिवॉर्ड दिया जाएगा उसके बारे में बात करेंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग बात करेंगे कि कॉइन लिस्ट की पब्लिक सेल के अंदर कैसे पार्ट ले सकते हैं, ठीक है। तो एक एक करके ये चीज़ें समझेंगे। दोस्तों अगर हम कॉइन लिस्ट के साइबर कनेक्ट वाले पेज पर जाते हैं, जिसके अंदर हमें टोकन मैट्रिक के बारे में, टोकन टोकन टोकनॉमिक्स के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन दी हुई है, तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग टोकन डिस्ट्रीब्यूशन के सेक्शन में चलते हैं। यहाँ पर समझते हैं कि इनकी सप्लाई में क्या यहाँ पर मेंशन किया हुआ है, ठीक है। तो as you can see here कि यहाँ पर लिखा हुआ है Coinlist public sale three percent, यानी कि थ्री मिलियन टोकन, यानी कि टोटल इसकी जो सप्लाई है दोस्तों वो है यहाँ पर वन हंड्रेड मिलियन की, जिसका थ्री परसेंट पार्ट यानी कि थ्री मिलियन टोकन्स यहाँ पर कॉइन लिस्ट की पब्लिक सेल के अंदर रखे जाएंगे, जिसमें से twenty five percent token listing वाले दिन यानी कि टीजी पर अनलॉक हो जाएगा and seventy five percent linear monthly vesting रहेगी ओवर सिक्स मंथ्स, यानी कि सिक्स मंथ्स तक वहाँ पर आपको एवरी मंथ बाकी की अनलॉक होकर मिलते रहेंगे। एंड इसके बाद दोस्तों यहाँ पर बताया हुआ है कम्युनिटी रिवॉर्ड, यानी कि 12% ऑफ टोटल सप्लाई, यानी कि जो कि होती है 12 मिलियन टोकन्स की, 12 मिलियन टोकन्स। अब 12 मिलियन टोकन्स का भी 20% पार्ट यानी कि 2.4 million for early adopter reward at TG, यानी कि जब टोकन की ट्रेडिंग स्टार्ट होगी तो टीजी के टाइम पर 2.4 मिलियन टोकन जो कि 20% पार्ट होता है 12 मिलियन का, वो यहाँ पर अर्ली अडॉप्टर्स को दिया जाएगा। एंड बचा हुआ दोस्तों 9.6 मिलियन जो कि 80% पार्ट होता है वो फ्यूचर कम्युनिटी रिवॉर्ड के लिए रखा जाएगा।
अब दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, ये जो कम्युनिटी रिवॉर्ड है इसमें जो 20% पार्ट यानी कि 2.4 मिलियन टोकन्स हैं, ये किस तरीके से अर्ली अडॉप्टर्स को यानी कि अर्ली यूज़र्स को दिए जाएंगे इसके बारे में अभी नहीं बताया है टीम ने कि किस तरीके से हमें क्लेम करना है, मैनुअली क्लेम करना है या टीम हमें ऑटोमेटिकली सेंड करेगी, इसके बारे में नहीं बताया है। लेकिन पर्सनली मुझे जो लगता है वो हम लोगों को क्लेम करने के लिए अलग से एक पेज बना के देंगे या फिर वहाँ पर कोई ना कोई इंस्ट्रक्शंस देंगे जिसकी मदद से हम क्लेम कर पाएंगे। एंड यहाँ पर इस चीज़ को लेकर के काफ़ी सारे लोगों के डाउट हैं, यानी कि अगर हम इनके लिंक थ्री वाले पेज पर जाते हैं, वेट अ सेकेंड, एंड इनके यहाँ पर बताया हुआ है कि कॉइन लिस्ट के लिए थ्री मिलियन अलग है। तो दोस्तों ये दोनों चीज़ अलग हैं, पहले तो दोनों को सेपरेट कर लो, एक में मिक्स मत करना। यानी कि अर्ली अडॉप्टर्स के लिए दो तरीके के फ़ायदे यहाँ पर होंगे according to their token metric, ठीक है। अर्ली अडॉप्टर को यहाँ पर दो तरीके के फ़ायदे क्या हैं, priority queue for early adopter and contributor. इसका मतलब यह है कि जो अर्ली अडॉप्टर एंड कॉन्ट्रीब्यूटर्स होंगे उनको हाई प्रायोरिटी दी जाएगी कॉइन लिस्ट की पब्लिक सेल के अंदर पार्ट लेने का, ठीक है। तो ये जो थ्री मिलियन टोकन्स हैं इसके अंदर पार्ट लेने के लिए जो अर्ली अडॉप्टर के क्राइटेरिया के अंदर आते हैं उन लोगों को हाई प्रायोरिटी दी जाएगी। एंड इसके अलावा जो अर्ली अडॉप्टर्स होंगे उन लोगों को ट्वेंटी परसेंट यहाँ पर रिवॉर्ड दिया जाएगा एट टी जी, जो कि two point four million tokens होते हैं। तो टीम अभी इसके बारे में खुल के नहीं बता रही है, इनके डिस्कॉर्ड पर मैंने देख लिया अच्छे से, टीम ने अभी नहीं बताया कि एग्जैक्टली क्या क्राइटेरिया, मतलब जो क्राइटेरिया है दोस्तों वो तो समझ में आ गया क्या क्राइटेरिया है, वो मैं अभी आपको बताता हूँ, लेकिन क्लेम किस तरीके से होंगे वो अभी नहीं बताया टीम ने, ठीक है। तो अर्ली अडॉप्टर के लिए कौन कौन से लोग सिलेक्टेड हैं पहले तो ये समझ लीजिए। एंड यहाँ पर क्या लिखा है, early adopters and dedicated contributor for the cyber connect protocol will be able to join the priority queue of upcoming cyber connect public sale on CoinList. यानी कि दोस्तों कॉइन लिस्ट में जो टोकन सेल में पार्टिसिपेट करने का तरीका होता है, कॉइन लिस्ट का जो मेथड होता है दोस्तों वो होता है क्यू तरीका। यानी क्यू में क्या होता है कि जो पब्लिक होती है, जो यूजर्स होते हैं कॉइन लिस्ट के, उनको क्यू की लाइन में लगा देते हैं। एंड हाई प्रायोरिटी किसको दी जाती है, जिनके कॉइन लिस्ट के ऊपर हाई कर्मा है। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे कॉइन लिस्ट के डैशबोर्ड पर शेयर कर, शो कर रहा है, यहाँ पर मेरे पास एक हज़ार, एक हज़ार एक सौ बारह कर्मा पॉइंट्स हैं। तो कॉइन लिस्ट क्या करता है, जिनके पास ज़्यादा कर्मा पॉइंट्स होते हैं उस हिसाब से उनको हाई प्रायोरिटी देता है कॉइन लिस्ट की टोकन सेल में पार्ट लेने का। लेकिन यहाँ पर साइबर कनेक्ट की तरफ से हम अर्ली अडॉप्टर्स को मौका दिया जा रहा है, अम, हम अर्ली अडॉप्टर्स को मौका दिया जा रहा है, जो जो अर्ली अडॉप्टर के क्राइटेरिया के अंदर आते हैं उन लोगों को कॉइन लिस्ट की टोकन सेल में पार्ट लेने का हाई प्रायोरिटी दी जा रही है, ठीक है। इसके अलावा अर्ली अडॉप्टर्स को यहाँ पर twenty percent early adopter reward दिया जाएगा, जो कि एक तरीके से एयर ड्रॉप होगा, जो कि 2.4 मिलियन टोकन्स का होता है। होपफुली दोस्तों ये आपको क्लियर हो चुका है, और इस बात पे दोस्तों एक लाइक ठोक देना अगर आपको यहाँ पर क्लियर हो चुका है तो। कोई और डाउट है तो कमेंट करके ज़रूर बताना, ठीक है। शायद हो सकता है मुझसे कुछ गलती हो रही हो समझने में, लेकिन जो मुझे समझ में आ रहा है इनके टोकन मैट्रिक के हिसाब से जो अर्ली अडॉप्टर है उनको दो तरीके के बेनिफिट दिए जा रहे हैं। पहला बेनिफिट ये कि कॉइन लिस्ट की पब्लिक सेल में पार्ट लेने के लिए हाई प्रायोरिटी दी जा रही है। दूसरा बेनिफिट ये कि अर्ली अडॉप्टर को 2.4 मिलियन टोकन्स का भी शेयर दिया जाएगा।
और दोस्तों अगर आपको कॉइन लिस्ट के कर्मास के बारे में जानना है तो उसके बारे में बिट इंडिया चैनल पर काफ़ी टाइम पहले, एक साल पहले मैंने वीडियो शेयर किया था, what is CoinList karma and increase CoinList karma to participate in CoinList token sale. तो हम कैसे इंक्रीज कर सकते हैं और कॉइन लिस्ट कर्मा क्या है, इसके बारे में मैंने वीडियो आपके साथ शेयर किया था। तो ये वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप लोग जाकर देख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर समझते हैं जो अर्ली अडॉप्टर्स हैं वो कौन कौन से लोग हैं जो अर्ली अडॉप्टर के क्राइटेरिया के अंदर आते हैं। पहला दोस्तों, जिन लोगों ने यहाँ पर साइबर प्रोफाइल की सीसी प्रोफाइल को मिंट किया हो और प्रीमियम हैंडल यहाँ पर बाई किया हो। प्रीमियम हैंडल से दोस्तों क्या मतलब है? प्रीमियम हैंडल से मतलब ये है कि जैसे कि हमने प्रीवियस वीडियो में बताया था एंड जब मैंने वीडियो आपके साथ शेयर किया था उसके अंदर भी आपको बताया था कि वहाँ पर दो तरीके के हैंडल हम लोग परचेज कर सकते हैं। पहला दोस्तों हैंडल क्या है कि तेरह कैरेक्टर का फ्री हैंडल हमें यहाँ पर मिलता है। अगर मैं इसको आपको ओपन करके दिखाऊं तो आपको समझ में आ जाएगा। जैसे कि हम लोग यहाँ पर आते हैं एंड यहाँ पर क्लेम नाउ पर क्लिक करते हैं, हम लोगों को साइबर प्रोफाइल मिंट करने के लिए कहा जाता है, हम लोग मिंट नाउ पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर हम लोग अपना वॉलेट कनेक्ट करते हैं। वॉलेट कनेक्ट करने का दोस्तों हमसे बोला जाता है कि कोई भी कैरेक्टर यहाँ पर सेलेक्ट करो। तो जैसे कि यहाँ पर मैं जी ए डाओ यहाँ पर सेलेक्ट करता हूँ जो कि अवेलेबल है और मुझे यहाँ पर इसको पे करना पड़ेगा zero point three three B N B जो कि एक प्रीमियम हैंडल है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर तेरह कैरेक्टर का हैंडल लेता हूँ तो मुझे इसके लिए कोई भी B N B gas fees वगैरह पे, कोई भी बी एन बी पे नहीं करना पड़ेगा, जस्ट ओनली हमारी ट्रांजेक्शन फीस जाएगी। तो हम लोगों ने हम लोगों ने यहाँ पर फ्री हैंडल यहाँ पर परचेस किया, हम लोगों ने फ्री हैंडल यहाँ पर ओन किया ज़्यादातर सभी लोगों ने, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर ये वाला चीज़ आपको समझ में आ गया। तो जिन लोगों के पास यहाँ पर प्रीमियम हैंडल है उन लोगों को प्रायोरिटी के अंदर रखा जाएगा। जिन लोगों के पास हाई, मतलब जिन लोगों के पास लेवल्स हैं कॉइन लिस्ट के फ़ैन क्लब के अंदर, यानी कि फ़ैन क्लब आपको सभी को याद होगा, हम लोग यहाँ पर फ़ैन पॉइंट्स यहाँ पर अर्न करें, हम लोग यहाँ पर डेली टास्क यहाँ पर कंप्लीट कर सकते हैं, जिसमें से पाँच सौ छः सौ पॉइंट्स, दो सौ और तीन सौ, पाँच सौ प्लस यहाँ पर अगर आप ये क्रिएट एंड पोस्ट कमेंट वाले करोगे तो पाँच सौ से लेकर करीब छः सौ पॉइंट्स पर डे यहाँ पर हर कोई अर्न कर सकता है। तो जिन लोगों के यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हैं हाई लेवल्स होंगे, जैसे लेवल नाइन पर हूँ मैं, ठीक है, जिन लोगों के हाई लेवल्स होंगे उन लोगों को भी यहाँ पर प्रायोरिटी के अंदर रखा जाएगा। जिन लोगों के पास वेस्ट थ्री एन एफ टीज़ होंगी, ये वेस्ट एन एफ टी कौन सी है दोस्तों, ये मैं आपके साथ शेयर कर चुका हूँ। एंड अगर आप टेलीग्राम पर आकर देखेंगे एंड यहाँ पर डब्ल्यू थ्री एस टी लिखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। हमने जी की एक्स की एक वेस्ट थ्री एन एफ टी यहाँ पर क्लेम करी थी लिंक थ्री यानी कि साइबर कनेक्ट की वेबसाइट के थ्रू। एंड जिन लोगों के पास वेस्ट थ्री एन एफ टीज़ होंगी उन लोगों को भी यहाँ पर प्रायोरिटी के अंदर रखा जाएगा, ठीक है। तो आप कैसे चेक करेंगे कि आपके पास कौन सी वेस्ट थ्री एन एफ टी है? चेक करने के लिए दोस्तों आप सिंपली यहाँ पर आएंगे एंड वेस्ट थ्री पर क्लिक करेंगे, अपनी प्रोफाइल पर आएंगे एंड वेस्ट थ्री पर क्लिक करना, ये आपको दिखा देगा कि आपके कौन कौन सी आपके पास वेस्ट थ्री, मेरे पास दो हैं, N F T bad boys made good की है एंड ये वाली है, ठीक है, जी की एक्स की, दोनों जी की एक्स की वेस्ट थ्री एन एफ टीज़ हैं। एंड ये वेस्ट थ्री एन एफ टीज मिलती कैसे हैं दोस्तों, जब आप इवेंट्स पर आएंगे लिंक थ्री पर तो यहाँ पर काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स के ए एम एज एंड यहाँ पर इवेंट्स होते रहते हैं। इन इवेंट्स को ज्वाइन करने वाले लोगों को कभी कभार वेस्ट थ्री एन एफ टीज़ मिलती हैं बाय द प्रोजेक्ट. तो ऐसे यहाँ पर उस पर थोड़ा नज़र रखना पड़ता है, थोड़ा फोकस रखना पड़ता है, वही लोग यहाँ पर वेस्ट थ्री एन एफ टीज़ को यानी कि वेस्ट एन एफ टीज़ को क्लेम कर पाते हैं। और ये दोस्तों वेस्ट एन एफ टीज़ होती हैं एक तरीके की, सोल बाउंड टाइप की एनएफटी ये होती हैं, ठीक है। तो जिन लोगों के पास ये वेस्ट एनएफटीज कलेक्टेड हैं उन लोगों को प्रायोरिटी के अंदर रखा जाएगा। जिन लोगों के पास डिस्कॉर्ड का रोल है अर्ली सपोर्टर रोल, ठीक है, ये रोल आप में से सभी लोगों के पास मोस्ट प्रोबेबली होगा, ठीक है, अगर आप डिस्कॉर्ड पर आएंगे। एंड यहाँ पर तो सबसे पहले क्लेम रोल पर आकर ये दो रोल क्लेम कर लेना, जो कि फॉर्मेलिटी के लिए इनकी ज़्यादा कुछ खास अहमियत नहीं है, लेकिन यहाँ पर इनका मतलब क्या है उसके बारे में बताया हुआ है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर रोल वेरीफाई पर आएंगे CyberConnect के डिस्कॉर्ड पर, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर आप सबसे पहले यहाँ पर क्लिक करना तो आप गिल्ड पर रीडायरेक्ट हो जाएंगे। एंड जब आप गिल्ड पर रीडायरेक्ट होंगे तो आपको यहाँ पर इस तरीके से शो कर, ज्वाइन करने का आएगा। तो ये आप में सभी लोग कर लिए होंगे क्योंकि लास्ट वीडियो में भी आपके साथ इसके बारे में शेयर किया था। एंड आप कौन कौन से रोल के लिए एलिजिबल हैं वो यहाँ पर ही शो करेगा, ठीक है। जैसे कि मैं cyber connect early supporter role के लिए एलिजिबल हूँ, लेकिन मैं cyber CC profile early adopter role मेरे पास नहीं है, ठीक है। तो जब आप, आप डिस्कॉर्ड पे आएंगे तो यहाँ पर ज्वाइन पर क्लिक करना एंड यहाँ पर गो वेरीफाई your asset पर क्लिक करना, कनेक्टेड वॉलेट पर क्लिक करना एंड आपको बता देगा कि आपके पास कौन कौन से रोल हैं, जैसे कि सीसी प्रोफाइल होल्डर है, verified web three dweller holder है, alpha reader and cyber connect early supporter role का होल्डर है, मतलब ये रोल्स हैं, ठीक है। तो ये रोल्स आपके पास भी होंगे अगर आपने हमारा वीडियो देखा, अगर आपने अर्ली स्टेज के अंदर CyberConnect को ज्वाइन किया एंड यहाँ पर आपने प्रोफाइल मिंट करी एंड वो सब चीज़ यहाँ पर आप कोलैब लैंड बॉट के थ्रू कनेक्ट करके सिंक कर सकते हैं, उस हिसाब से आपको शो करेगा। G M and G N वाले सेशन में जाकर आप इस वाले रूम में जाकर यहाँ पर आप जी एम भी लिखेंगे, आ, मैं ऑलरेडी लिख चुका हूँ वैसे तो यहाँ पर भी आप अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि आपके पास कौन कौन से रोल्स हैं, ठीक है। तो आप लोग चेक करना एंड कमेंट करके बताना कि आप इनमें से कौन कौन से क्राइटेरिया के अंदर एलिजिबल हो। तो यहाँ पर डिस्कॉर्ड अर्ली सपोर्टर का रोल हमारे पास है। अब हम लोग वन के के अंदर आते हैं, टॉप टेन के के अंदर आते हैं, टॉप हंड्रेड के के अंदर आते हैं, ये मुझे नहीं पता दोस्तों अभी। और दोस्तों अगर मैं इस रोल को ओपन करके देखता हूँ तो मैं यहाँ पर मेरे पास ये वाली एन एफ टी है, इसलिए मैं यहाँ पर अर्ली सपोर्टर रोल के अंदर आता हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे शायद मैं यहाँ पर आज मेरे पास CyberConnect dweller N F T है, इसलिए मेरे को यहाँ पर अर्ली सपोर्टर का रोल मिला हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्रीन डॉट, मेरे पास ये वाली एन एफ टी है, ठीक है। और मैं अगर व्यू ऑन एक्सप्लोरर पर क्लिक करता हूँ तो मुझे यहाँ से इसका कॉन्टैक्ट मिल जाएगा। इस कॉन्टैक्ट को मैं कॉपी करके अगर मैं ओपन सी पर सर्च करता हूँ तो पता चलेगा कि मेरे पास कौन सी एन एफ टी है। मेरे पास cyber connect web three dollar वाली एन एफ टी है, जिसका फ्लोर प्राइस यहाँ पर आप देखेंगे फोर पॉइंट नाइन नाइन मैटिक, यानी कि फाइव मैटिक की फ्लोर प्राइस है। और इन इन तीनों में से जिसके पास जो भी एन एफ टी होगी, इन तीनों में से जिसके पास जो भी एन एफ टी होगी वो यहाँ पर अर्ली सपोर्टर की क्राइटेरिया के अंदर आ जाएगा। लेकिन दोस्तों अभी ये एन एफ टी ओन करना बेकार है क्योंकि इनका जो स्नैपशॉट है वो 26 अप्रैल को ऑलरेडी ले चुके हैं, ठीक है। तो 26 अप्रैल को यहाँ पर स्नैपशॉट हो चुका है। अगर अभी इनमें से कोई काम करोगे तो आपका कोई फ़ायदा नहीं है, आप एलिजिबल नहीं हो पाओगे। जिन लोगों के पास मिस्ट्री बॉक्स या फिर मिनी, मिनी शार्ड्स होल्डर हैं वो लोग भी यहाँ पर इस क्राइटेरिया के अंदर आते हैं। जिन लोगों के पास एन एफ टी, इनमें से कोई भी एन एफ टी है, जैसे कि web three dweller N F T, कनेक्ट 22 ग्रैंड एनएफटी या फिर let celebrate connect season one pop community grand treasure hunt oat oats होंगी ये वाली ओट्स, तो वो लोग भी यहाँ पर एलिजिबल होंगे। जिन लोगों ने CyberConnect को गिटकॉइन के अंदर ग्रांट्स में डोनेशन दिया है प्रीवियस राउंड में से, शायद हम लोगों ने दिया है, मुझे थोड़ा बहुत ऐसा याद आ रहा है, तो आप लोग कमेंट करके बताना, तो हम लोग भी यहाँ पर इसके अंदर एलिजिबल हैं। तो मोस्ट ऑफ क्राइटेरिया के अंदर हम लोग यहाँ पर एलिजिबल होंगे। आप में से कुछ बहुत से लोगों के पास शार्ड्स एनएफटी भी होंगी, आप में से बहुत से लोगों के पास इनमें से कोई एक एनएफटी होगी, वेब थ्री डॉलर एनएफटी या फिर कनेक्ट 22 ग्रैंड एनएफटी हो सकती है, आप लोग चेक करना। सो होपफुली गाइस आपके यहाँ पर डाउट क्लियर हो चुके हैं कि हम लोग अर्ली अडोप्टर के क्राइटेरिया के अंदर आते हैं। ये सारे लोग जिन जो लोग इन क्राइटेरिया को फॉलो करते हैं, इनमें से कोई एक दो भी आप फॉलो करते होंगे तो आप अर्ली अडोप्टर के क्राइटेरिया के अंदर आओगे। जितनी ज़्यादा प्रायोरिटी को आप मैच करोगे उतने ज़्यादा टोकन्स यहाँ पर आपको 2.4 मिलियन टोकन्स का शेयर आपको मिलेगा, ठीक है। जितनी ज़्यादा प्रायोरिटी आपकी मैच करेंगी, देखो अगर इनमें से कोई एक भी मैच करती है तो आप 100% आपको कुछ ना कुछ यहाँ पर रिवॉर्ड मिलेगा, 20% ऑफ अर्ली अडोप्टर रिवॉर्ड में एट टीजी पर, ठीक है। लेकिन जितनी ज़्यादा प्रायोरिटी आप मैच करोगे उतना ज़्यादा रिवॉर्ड मिलेगा, ठीक है। ये मुझे जो लगता है वो मैं बता रहा हूँ, टीम की तरफ से अभी इसके बारे में कोई एग्जैक्ट क्लैरिफिकेशन नहीं है। अब दोस्तों बात करते हैं कि CoinList की टोकन सेल के अंदर कैसे पार्ट ले सकते हैं। दोस्तों जब आप यहाँ पर पेज पर आते हैं तो इनके इस वाले पेज पर आएंगे तो यहाँ पर आपको ये वाला पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है, जिसमें बताया गया है कि रजिस्ट्रेशन की डेडलाइन है दोस्तों वो 15 मई की है एंड जो सेल बिगिन होगी वो 18 मई की होगी। तो उससे पहले आपके पास यानी कि पंद्रह मई, फोर्टीन मई तक आपके पास टाइम है कि इसके अंदर आप अपने आप को सेटअप कर सकते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर आपके पास अकाउंट होना चाहिए and K Y C verified account यहाँ पर होना चाहिए। होपफुली आप में से काफ़ी सारे लोगों के पास के वाई सी वेरीफाइड अकाउंट होगा, क्योंकि CoinList के बारे में हम लोग पहले कई बार शेयर कर चुके हैं। इनका एयर ड्रॉप भी आया था जिसमें टेन टेन डॉलर के बी टी सी मिल रहे थे, वो भी आपके साथ शेयर किया था। तो जब आप यहाँ पर आते हैं रजिस्टर नाउ पर क्लिक करते हैं तो आप रजिस्टर कर पाएंगे। इससे पहले हम लोग यहाँ पर समझ लेते हैं कि इनका क्या क्राइटेरिया है। देखिए 3 मिलियन टोकन यहाँ पर टोकन सेल के लिए है, ठीक है। एंड यहाँ पर टोकन की जो वैल्यू रहेगी दोस्तों 1.8 डॉलर रहेगी, यानी कि 18 से लेके 20 डॉलर हम लोग 10x तो मिनिमम पर टोकन की वैल्यू मान सकते हैं लिस्टिंग पर टीजी के टाइम पर, और 20x तक भी ये जा सकता है। लेकिन अभी मुझे लगता है कि आईडीओस का इतना कुछ खास सीजन है नहीं, तो हम लोग 10x से लेकर 15x के बीच में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। यानी कि मैं ये बोलूँगा मोटा मोटा ज़्यादा एवरेज नहीं, लेकिन एवरेज लेकर देखा जाए तो 15 से लेकर 20 डॉलर पर टोकन हम लोग यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जिसमें से 25% अमाउंट जो आप मान लीजिए आप यहाँ पर बाय कर सकते हैं मैक्सिमम 500 डॉलर का, ठीक है। तो 500 डॉलर का 25% जितने भी टोकन आपको मिलेंगे वो टीजी पर अनलॉक हो जाएंगे। एंड अगर वो 10x हो जाता है तो ईजीली आपको यहाँ पर जितना आपने लगाया होगा उतना तो निकल ही जाएगा एंड उससे ज़्यादा प्रॉफिट आपको मिल जाएगा, ठीक है। एंड बाकी का जो बचा हुआ 75% अमाउंट होगा वो 6 मंथ की लीनियर वेस्टिंग में रहेगा, यानी कि एवरी मंथ आपको वो परसेंट मिलता रहेगा 6 मंथ तक। लेकिन इनकी जो 6 मंथ की लीनियर रिलीज स्टार्टिंग हो रही है वो दोस्तों क्यू फोर में होगी, यानी कि क्यू फोर से स्टार्ट होगा तो थोड़ा वेट करना पड़ेगा। तो कॉइन लिस्ट की जो सेल होती है ना दोस्तों, वो अक्सर ऐसी होती है, उनके अंदर जो वेस्टिंग होती है और जो लीनियर वेस्टिंग होती है, क्लिफ जो होती है ना, वो थोड़ी लंबे टाइम की होती है। लेकिन कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, हमें इतना पता है कि ये हमारे को इनिशियल हमारी निकाल के दे देगा एंड प्रॉफिट भी हमें निकाल के दे देगा, तो उसमें उसमें पार्ट लेने में कोई बुराई नहीं है, ठीक है। इतना आपने समझ लिया दोस्तों। अब यहाँ पर आप जब रजिस्टर के बटन पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर क्यू वाली लिस्ट के अंदर आएगा। आप देख सकते हैं Q dot CoinList dot com को पर आ गए एंड सेल्स पर। तो मैं ऑलरेडी इस क्यू को पार कर चुका हूँ और पहले ही यहाँ पर मैंने इसके अंदर एंटर कर लिया है, ठीक है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं अभी सेल पीरियड स्टार्ट होने में बीस दिन का टाइम है एंड प्रिपरेशन के लिए ट्वेंटी डेज अभी है, ठीक है। तो यहाँ पर आईडी वेरिफिकेशन आपका होना चाहिए जो कि मेरा वेरीफाइड है, फोटोज़ वेरीफाइड यहाँ पर होना चाहिए जो कि वेरीफाइड है, रेसिडेंस यानी एड्रेस प्रूफ यहाँ पर वेरिफिकेशन होना चाहिए वो भी वेरीफाइड है। क्विज यहाँ पर कंप्लीट करना है, बहुत से लोगों को क्विज में प्रॉब्लम हो रही थी कि क्विज क्या होगा, तो वो यहाँ पर मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ। तो दोस्तों हमारे डिस्कशन ग्रुप में किसी भाई ने यहाँ पर क्वेश्चन का आंसर पूछा था, तो मैंने जस्ट यहाँ पर शॉर्ट वे में बता दिए थे, आप लोग इसको देख लेना और समझ जाओगे कि किसका आंसर कौन सा वाला है। Three million user in the waiting room, decentralise social media identity platform, U S D C and U S D T. ये आंसर आपको जिस क्वेश्चन में यहाँ पर मिलेंगे uh, तो वो आप यहाँ पर टिक कर देना उसके ऊपर, ठीक है। बाकी अगर आपको कोई और प्रॉब्लम आती है क्विज में तो आप लोग डिस्कशन ग्रुप में आके पूछना, मैं यहाँ पर एक्टिव होऊंगा तो आपको जल्दी रिप्लाई यहाँ पर मिल जाएगा। बाकी जो मेन मेन क्विज के आंसर्स थे वो यहाँ पर दे दिए मोटे मोटे, जो लोगों को समझ में नहीं आ रहे थे वो यहाँ पर मैंने आपको बता दिए। उसका दोस्तों आपको अपने मेटामास्क वॉलेट के साथ कनेक्ट करना होगा, जिसके थ्रू आपने एक्टिविटीज़ करी हुई हैं, जिसके थ्रू आपने ये सारी एक्टिविटीज़ करी हुई हैं, जिसके थ्रू आपने ये सारे रोल्स या फिर एन एफ टीज़ आपके पास हैं, उसी वॉलेट से आपने इसको कनेक्ट करना है, ठीक है, जिससे कि ये लोग हाई प्रायोरिटी आपको दे पाएंगे। अगर आपने अलग वॉलेट कनेक्ट किया, कोई न्यू वॉलेट कनेक्ट किया तो आपको हाई प्रायोरिटी नहीं मिलेगी। एंड सेल पीरियड जब स्टार्ट होगा तो सेल पीरियड स्टार्ट होने से पहले आपको अपने वॉलेट के अंदर यूएसडीसी या यूएसडीटी कॉइन होल्ड रखने पड़ेंगे, जितने डॉलर का भी आप पार्ट लेना चाहते हो, 500 डॉलर का या 100 डॉलर का। जैसा कि यहाँ पर लिखा है 100 डॉलर से लेकर अप टू मैक्सिमम 500 डॉलर तक की परचेस कर सकता है एक इंडिविजुअल। तो आप यहाँ पर मैक्सिमम जितने डॉलर की पार्ट लेना चाहते हैं उतने डॉलर से आप पार्ट ले सकते हैं। सो दैट्स इट. बाकी जस्ट वेट करना है, अगर आपको यहाँ पर टिकट मिल जाती है, आपका नंबर आ जाता है तो आप पार्ट ले पाएंगे। बाकी कर्मा पॉइंट्स के बारे में दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पर मैं अगर अपने डैशबोर्ड पे जाता हूँ तो यहाँ पर आप देखेंगे मेरे पास 1000 कर्मा पॉइंट्स हैं और इन 1000 कर्मा पॉइंट्स की मदद से मुझे और भी ज़्यादा हाई प्रायोरिटी मिल जाएगी, ठीक है। मेरे पास 55% प्रायोरिटी ज़्यादा है नॉर्मल यूज़र्स के मुकाबले, क्योंकि मेरे पास 1000 से ज़्यादा कर्मा पॉइंट्स हैं। एंड ये कर्मा पॉइंट्स आप लोग यहाँ पर आप इंस्ट्रक्शन रीड करके कलेक्ट कर सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा कर्मा पॉइंट्स। दोस्तों ये वीडियो थोड़ा सा लेंदी तो हो गया है 20 मिनट्स का, लेकिन होपफुली आपके सारे डाउट्स यहाँ पर क्लियर हो चुके होंगे, आपको बहुत कुछ समझ में आ चुका होगा। सो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो के अंदर इतना ही है, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दोस्तों bye bye, take care and see you soon.